शिव जी की प्रिये बेल पत्र के बिना सावन की पूजा अधूरी माने जाती है हिंदू धर्म में बेल पत्र को एक पवित्र पौधा माना जाता है इसे बेल पत्र या बेल के पत्तों के नाम से भी जाना जाता है शिबलिंग की पूजा करने के दोरान बेल पत्र चढ़ाया जाना ज़रूरी माना जाता है ऐसा माना जाता है कि शिबलिंग पर बेल पत्र चढ़ाने से भोले नाथ प्रसंद हो जाते हैं बेल के पत्ते केल्सियम और फाइवर जैसे पोशक तक्वों से भरपूर होते हैं बहुत से लोग ये नहीं जानते कि जहां इसके इतने सारे फाइदे हैं तो वहीं बेल के पत्तों के नुकसान भी है जी हां कुछ मामलों में इसके सेवन से नुकसान भी हो सकता है तो चलिए आपको बताते हैं कि बेल के पत्तों के क्या-क्या नुक्सान होते हैं बेल का स्वास्थ के मामले में किसी ओशिदी से कम नहीं माना जाता इसके अलावा बेल के पत्ते आम दोर पर स्वास्थ के लिए अच्छे माने जाते हैं कहते हैं कि कई महिलाएं जोडों के दर्द के इलाज के तौर पर इसका सेवन करती हैं, हाला कि जरूरी नहीं कि बेल के पत्ते हर किसी के लिए और शिदी का ही काम करें. कुछ लोगों को बेल के पत्तों से एलर्जी हो सकती है जो अधिक मात्रा में खाने से पेट की समस्या जैसे कि उल्टी तकलीफ और पेट दर्थ का कारण बन सकता है बेल के पत्तों में सूडियम होता है इसलिए इन पत्तों का अधिक मात्रा में सीवन करने से उच्छ रक्त चाप का ये कारण बन सकता है गर्वती महिलाओं को बेल के पत्तों का सीवन करने से बचना चाहिए इससे गर्व अवस्था के दौरान समस्याएं हो सकती है